हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो से मैं आप लोग का Business Regulatory Framework यानी कि व्यावसायिक नियमन रूपरेखा जो सब्जेक्ट है उसका लेक्चर स्टार्ट कर रही हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बिल्कुल ज़रूर ऑन करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं। इसमें आपकी क्या क्या चीज़ें आती हैं एक बार आइए देख लेते हैं। इसमें आपका यूनिट वन में रहेगा Indian contract act 1872 यानी कि भारतीय अनुबंध अधिनियम अठारह सौ बहत्तर। इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो सब रहेंगी। उसके बाद आ जाएगा contract of indemnity and guarantee जो कि आपका यूनिट सेकंड हो जाएगा। यूनिट थर्ड में आएगा law of agency. Unit fourth में आएगा निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881। तो इसमें आपकी सारी चीज़ें अलग अलग जो यूनिट्स दे रखे हैं उसके अंतर्गत दे रखी हैं। तो सबसे पहले जो हम स्टार्ट करेंगे यूनिट वन यानी कि Indian contract act 1872, ये भारतीय अनुबंध अधिनियम अठारह सौ बहत्तर क्या है, उसके अंतर्गत कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। तो आइए एक बार थोड़ा सा ब्रीफ में समझ लेते हैं कि जो भारतीय अनुबंध अधिनियम है वो क्या है। सबसे पहले समझ लेते हैं कि अनुबंध क्या है। तो अनुबंध में क्या होगा कि आप दिन प्रतिदिन हम ही लोग हैं किसी न किसी तरह का अनुबंध करते रहते हैं और जब ये व्यवसाय से संबंधित हो जाता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है। तो अनुबंध में क्या होता है, आप किसी कार्य को करने के लिए दूसरे व्यक्ति से कहते हैं, वो व्यक्ति एक्सेप्ट करता है कि हाँ हम ये कार्य करेंगे, और उसके बाद क्या होगा, आपस में दूसरे का जाहिर बात है कोई ऐसे तो एक्सेप्ट करेगा नहीं, जब उसका भी उसमें कोई हित होगा, उसका भी कोई जो है प्रतिफल होगा, तो तभी वो उस काम को करने के लिए या उस वस्तु को लेने के लिए क्या करेगा, एग्री होगा, सहमत होगा। तो वो भी सामने वाला व्यक्ति भी एग्री करता है उस चीज़ को लेने के लिए, तो आपस में क्या होता है, एक ठहराव सा बन जाता है। वही ठहराव जब लीगल होगा और संभव हो सकेगा तो वो परिवर्तनीय हो जाएगा और वो क्या बन जाता है, हमारा अनुबंध बन जाता है, एग्रीमेंट बन जाता है। लेकिन जब व्यवसाय से संबंधित हम एग्रीमेंट कर रहे होते हैं तो वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं सारे प्रावधान कि वो सही है या नहीं है, क्योंकि इसमें क्या होगा कि जो भी दायित्व बनेगा या अधिकार जो होते हैं वो, वो उनका एक्सप्लेनेशन देना और उनको सही ढंग से एक विस्तृत रूप में, और आपके पास कोई कानून हो, कोई नियम हो जिससे कि आप ये अंदाज़ा लगा सकें कि अगर किसी व्यक्ति ने कुछ गलत काम किया है या जो भी अनुबंध किया गया था उससे संबंधित कोई भी अहित हुआ है दूसरे व्यक्ति का, तो उसे क्लियर किया जा सके कि कौन उसके लिए उत्तरदायी है या क्या क्षतिपूर्ति होगी। तो उसके लिए एक हमें अधिनियम की आवश्यकता पड़ी जो कि हो गया आपका भारतीय अनुबंध अधिनियम अठारह सौ बहत्तर। अब आइए देख लेते हैं कि कुछ इसकी आधारभूत परिभाषा यानी कि फंडामेंटल Definitions, जो कि आप ऐसे कुछ शब्द जो कि बार-बार आपके यूज़ होंगे इस जो भी आप ये बुक पढ़ रहे हैं उसमें, तो आप उसको एक बार समझ लेंगे कि वो वर्ड्स क्या होते हैं और उसका मतलब क्या होगा, तो आगे जितनी बार भी वर्ड्स आएंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। हर सब्जेक्ट की अपनी एक अलग लैंग्वेज होती है, जो कानून है, जो नियम होते हैं, लॉ है, उसका भी अपनी एक अलग लैंग्वेज है। तो उसके वर्ड्स को अगर आप समझ लेंगे तो आगे चैप्टर्स जो होंगे या जो Definitions अलग-अलग दे रखी होंगी उसको समझने में आपको आसानी होगी। तो सबसे पहले जो आपको समझना है वो हो जाता है प्रस्ताव यानी कि प्रपोजल। जब भी हम कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं तो सबसे पहला जो हमारा स्टेप होगा वो हो जाता है प्रपोजल यानी कि प्रस्ताव। तो प्रस्ताव क्या होता है, जब एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को किसी कार्य को करने या फिर उसे व्रत रहने यानी कि ना करने के संबंध में अपनी इच्छा इस उद्देश्य से प्रकट करता है कि दूसरा व्यक्ति उस कार्य को करने या ना करने के लिए अपनी सहमति दे दे, तो वो क्या हो जाता है, प्रपोजल हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि राम है, राम ने श्याम से कहा कि आप मेरी साइकिल को पाँच सौ रुपये में ख़रीद लीजिए। तो क्या हो गया, राम ने श्याम के सामने क्या रखा, एक प्रस्ताव रखा, एक प्रपोजल रखा कि आप मेरी जो साइकिल है उसको फाइव हंड्रेड में परचेस कर लीजिए, क्रय कर लीजिए। तो ये क्या हो जाएगा, इसे प्रस्ताव कहेंगे। दूसरा जो आता है आपका हो जाती है स्वीकृति यानी कि एक्सेप्टेंस। स्वीकृति में क्या रहता है, अब आपने प्रपोजल तो रख दिया श्याम के सामने, अब श्याम पर डिपेंड करता है कि उसे वो एक्सेप्ट करता है या नहीं करता है। अगर वो उस प्रस्ताव को एक्सेप्ट कर लेता है, एग्री हो जाता है, तो वो क्या हो जाएगी, उसकी स्वीकृति हो जाएगी। उसके बाद तीसरा जो आपका आएगा वो हो जाता है वचन यानी कि प्रॉमिस। तो जब वो स्वीकृति दे देगा तो क्या बन जाएगा, वो प्रॉमिस बन जाएगा, वचन बन जाएगा। यानी कि जो प्रस्ताव रखा गया है उसको स्वीकृत करना क्या हो जाता है, वचन हो जाता है। A proposal when accepted becomes a promise. उसके बाद आ जाता है वचनदाता एवं वचनग्रहीता। वचनदाता कौन हो गया, वचनग्रहीता कौन हो गया। वचन तो हो गया हमारा, लेकिन वचनदाता किसे कहेंगे और वचनग्रहीता किसे कहेंगे। तो जो व्यक्ति प्रस्ताव दे रहा है, प्रपोजल दे रहा होता है, वो कौन हो जाता है, वो होगा आपका वचनदाता, प्रॉमिसर। और जिसको वचन दिया जा रहा है यानी कि जो उसे स्वीकार कर रहा है वो क्या हो जाएगा, वचन ग्रहीता, प्रॉमिसी। तो ये हो जाता है आपका वचनदाता, वचन ग्रहीता। अभी जो उदाहरण हम लेकर, एग्जाम्पल लेकर चल रहे थे राम और श्याम का, तो यहाँ पर राम क्या है, राम ने क्योंकि प्रस्ताव रखा था श्याम के सामने, तो राम हो जाएगा वचनदाता। और जो श्याम जो था जिसने क्या एक्सेप्ट किया था, स्वीकृत किया था, वो क्या हो जाएगा, वचन ग्रहीता, प्रॉमिसी। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा आपका प्रतिफल, कंसिडरेशन। प्रतिफल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर प्रतिफल नहीं है तो जाहिर सी बात है आप ही किसी के सामने कोई कार्य करने या ना करने के लिए कहिएगा, जब तक उसमें उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा, उसका कोई हित नहीं होगा, वो आपका काम, आपकी बात को क्यों मानेगा। तो वही चीज़ यहाँ पर आती है कि प्रतिफल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पर प्रतिफल क्या होगा, अगर डेफिनेशन इसकी हम लें, वचनदाता की इच्छा पर वचनग्रहीता या किसी अन्य व्यक्ति ने कोई कार्य किया हो या करने से विरत रहा हो, या करता हो या करने से विरत रहता हो, या भविष्य में करने या करने से विरत रहने का वचन देता है, तो ऐसा कार्य या वृत्ति या वचन उस वचन के लिए प्रतिफल कहलाता है। यानी कि जिस कार्य को करने या ना करने के लिए कहा जा रहा है, तो अगर वो ऐसा करता है तो वो चीज़ प्रतिफल कहलाती है। जैसे कि यहाँ पर राम ने श्याम के सामने क्या रखा था, साइकिल देने के लिए कहा था, किसके बदले में, पाँच सौ रुपये के बदले में। अगर श्याम पाँच सौ रुपये राम को देगा तो वो अपनी साइकिल उसको क्या करेगा, बेच देगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, राम के लिए प्रतिफल क्या हो गया, फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो कि उसको मिलेंगे, और श्याम के लिए प्रतिफल क्या हो गया, वो साइकिल जो कि वो खरीदेगा राम से पाँच सौ रुपये के बदले में। तो ये हो गया आपका प्रतिफल। प्रतिफल यहाँ पर दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है। अगर एक के लिए भी प्रतिफल है, दूसरे के लिए प्रतिफल नहीं है, तो जाहिर सी बात है वो आपका जो भी प्रपोजल आप रख रहे हैं वो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। तो यहाँ पर जो प्रतिफल होगा, कंसिडरेशन होगा, वो दोनों के लिए ही होना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जब इतना सब होता है, उसके बाद क्या बनेगा, वो एग्रीमेंट बन जाता है, ठहराव बन जाता है। यानी कि प्रपोजल रखा गया, सामने वाले व्यक्ति ने उसे एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद वो वचन बन गया, उसमें प्रतिफल था तो वो क्या कहलाया, ठहराव, एग्रीमेंट कहलाया। तो इसको अगर हम डेफिनेशन के तौर पे लें तो क्या हो जाएगी, प्रत्येक वचन और वचनों का प्रत्येक समूह जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हो ठहराव कहलाते हैं। Every promise and every set of promises Forming the consideration for each other is an agreement. I hope आपको अभी तक समझ में आ गया होगा। ये सारे वर्ड्स आपको इस बुक में बार बार मिलेंगे, तो इनका मतलब जो है, मीनिंग जो है वो अच्छे से समझ लीजिएगा, जिससे कि आगे जो भी Definitions आएंगी चैप्टर वाइज आपकी, तो वहाँ पर आपको समझने में आसानी होगी। तो यहाँ पर एग्रीमेंट बन जाएगा। उसके बाद अब आ जाते हैं पारस्परिक वचन पर। ठहराव बनने के बाद बनता है पारस्परिक वचन यानी कि रेसिप्रोकल प्रॉमिस, कि वो वचन जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हो या आंशिक प्रतिफल हो, पारस्परिक वचन कहलाते हैं। Promises which form the consideration on part of the consideration for each other are called reciprocal promises. यानी कि जो भी उदाहरण अगर हम लेके चल रहे थे, एग्जाम्पल जो ले रहे थे, उसके बेसिस में आपको समझाऊं तो उसका मतलब ये हो जाएगा कि राम ने श्याम को साइकिल देने का वचन दिया था और श्याम ने उसके बदले में पाँच सौ रुपये राम को देने का वचन दिया था, तो वो क्या है, एक दूसरे के लिए क्या हो जाएंगे, पारस्परिक वचन कहलाएंगे। उसके बाद आ जाता है आपका व्यर्थ ठहराव। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से समझ लीजिए। ये व्यर्थ व्यर्थ नहीं है, बार बार आपके ये वर्ड्स आएंगे, इनको अच्छे से समझ लीजिएगा। तो जो व्यर्थ ठहराव है यानी कि वॉइड एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, वह ठहराव जिसे कानून द्वारा प्रभावकारी ना बनाया जा सके व्यर्थ ठहराव कहलाता है। An agreement not enforceable by law is said to be void. यानी कि वो ठहराव व्यर्थ हो जाएंगे जिस जो कि किसी कानून के या किसी लॉ के प्रभावी होने की वजह से क्या हो जाते हैं, प्रवर्तनीय नहीं कराए जा सकते, वो व्यर्थ हो जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मोहन सोहन से कहता है जो कि वयस्क है कि अगर आप विवाह नहीं करेंगे तो मैं आपको दस हज़ार रुपये दूंगा, लेकिन अभी तो वो जो है ठहराव कर लेता है और दस हज़ार रुपये ले लेता है, लेकिन बाद में क्या होता है वो विवाह कर लेता है क्योंकि वो वयस्क था, विवाह करने का अधिकार रखता था। तो यहाँ पर जो मोहन होगा वो सोहन के विरुद्ध कोई भी वैधानिक कार्यवाही नहीं कर सकता क्योंकि एक वयस्क व्यक्ति को विवाह करने का अधिकार होता है। तो इस तरह का ठहराव क्या हो जाएगा, व्यर्थ हो जाएगा। उसके बाद आ जाता है अनुबंध अथवा संविदा, जिसे कि कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने प्रस्ताव रखा जो कि स्वीकृत हुआ, वचन बन गया। उसके बाद जो उस जिसमें कि प्रतिफल था, उसके बाद वो राजनियम द्वारा प्रवर्तनीय था, इसलिए ठहराव बन गया। अब ठहराव जो राजनियम द्वारा प्रवर्तनीय होते हैं वो क्या कहलाते हैं, अनुबंध अथवा संविदा कॉन्ट्रैक्ट कहलाते हैं। तो डेफिनेशन क्या है इसकी, ऐसा ठहराव जो कानून द्वारा प्रवर्तनीय हो अनुबंध कहलाता है। An agreement enforceable by law is a contract. तो यहाँ पर जो कि एग्जाम्पल हम ले रहे थे राम और श्याम का, तो इसमें क्या था, इसमें राम ने प्रपोजल रखा था श्याम को कि पाँच सौ रुपये में उसकी साइकिल को क्रय कर ले, तो श्याम ने एक्सेप्ट कर लिया था, वचन बना था, ठहराव हो गया था। अब वो जब एक दूसरे के साथ प्रतिफल को एक्सचेंज कर लेंगे, यानी कि राम जो है श्याम को साइकिल दे देगा जिसके बदले में श्याम फाइव हंड्रेड रुपीज़ दे देगा, तो वो क्या हो जाएगा, अनुबंध हो जाएगा। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि अनुबंध तक किस तरह से पहुंचा जाएगा, या पहले आपको प्रस्ताव होगा, फिर स्वीकृति को आपको पढ़ना पड़ेगा कि स्वीकृति क्या होती है, कितने तरीके से दी जाती है, कब वो जो है स्वतंत्र मानी जाएगी, कब स्वतंत्र नहीं मानी जाएगी, वचन क्या होगा, उसके बाद ठहराव क्या होता है। आप आगे अलग पूरा ठहराव पर चैप्टर पढ़ेंगे कि कितने तरह के होते हैं, क्या क्या विशेषताएँ होती हैं, उसके क्या क्या लक्षण होते हैं, ये सारी चीज़ें।
उसके बाद आप अनुबंध पढ़ेंगे। फिर आ जाता है व्यर्थनीय अनुबंध यानी कि वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट। व्यर्थनीय अनुबंध क्या होगा? तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है आपके। एक होता है व्यर्थ ठहराव, फिर आ जाता है व्यर्थनीय अनुबंध और दूसरा तीसरा आता है आपका व्यर्थ अथवा शून्य अनुबंध। तो पहले हम समझ लेते हैं व्यर्थनीय अनुबंध यानी कि वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। यहाँ पर ध्यान रख दीजिएगा कि जब कोई भी ठहराव, आपको पता होगा कि अब दो या दो से अधिक पार्टीज होती हैं, किसी ठहराव को करने के लिए कोई एक अकेला व्यक्ति क्या होता है, ठहराव नहीं कर सकता, उसके लिए आपको दो या दो से अधिक व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। तो जब ठहराव एक या एक से अधिक पक्षकारों की इच्छा पर प्रवर्तनीय होगा लेकिन दूसरे पक्षकार की इच्छा पर प्रवर्तनीय नहीं होगा, वो हो जाता है आपका व्यर्थनीय ठहराव। डेफिनेशन के तौर पे जब ठहराव एक या एक से अधिक पक्षकारों की इच्छा पर प्रवर्तनीय हो किंतु दूसरे पक्षकार या पक्षकारों की इच्छा पर प्रवर्तनीय न हो तो उसे व्यर्थनीय अनुबंध कहेंगे। An agreement which is enforceable by law at the option of one or more of the parties thereto but not at the option of the other or others is a voidable contract. जैसे कि राम ने जो एग्जाम्पल हमने लिया था उस हिसाब से को समझाती हूँ कि जैसे राम ने श्याम के सामने मिथ्या वर्णन किया अपनी साइकिल के बारे में कि साइकिल बहुत अच्छी है, इसमें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, जबकि वो जानता था कि साइकिल में क्या है, प्रॉब्लम है, जिससे कि वो सही काम नहीं कर रही है, सही ढंग से नहीं चल रही है। फिर भी वो उस चीज़ उसने छुपाई शाम से और अपने साइकिल को शाम को बेच दिया। तो क्या किया उसने, मिथ्या वर्णन किया। तो यहाँ पर मिथ्या वर्णन के द्वारा जो उसने सहमति ली, जिसकी वजह से क्या होगा, अगर श्याम बाद में चाहे तो वो उस अनुबंध को तोड़ सकता है। क्यों? क्योंकि उसने मिथ्या वर्णन किया था और उसके बेसिस पर उससे सहमति प्राप्त की थी। तो इस तरह का जो अनुबंध होगा वो व्यर्थनीय अनुबंध। तो यहाँ पर जो श्याम होगा उस श्याम की इच्छा पर जो भी अनुबंध होगा वो व्यर्थनीय हो सकता है। अब आपके समझ में आया होगा कि अगर कपटपूर्ण ढंग से मिथ्या वर्णन करके गलत तरीके से कोई भी सहमति ली जाती है तो जिससे सहमति ली गई है वो पार्टी, वो पक्षकार क्या करेगा, उस अनुबंध को व्यर्थनीय घोषित कर सकता है या करवा सकता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि व्यर्थनीय अनुबंध क्या है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, जो भी ठहराव है वह एक पक्षकार या एक से अधिक पक्षकारों की इच्छा पर प्रवर्तनीय है लेकिन दूसरे पक्षकार की इच्छा पर प्रवर्तनीय नहीं है, तो वो ठहराव आपका व्यर्थनीय अनुबंध कहलाएगा। अब आ जाते हैं आपका नेक्स्ट वाला, व्यर्थ अथवा शून्य अनुबंध, वाइड कॉन्ट्रैक्ट। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। व्यर्थ अथवा शून्य अनुबंध क्या होता है, इसमें कोई एक घटना कोई घटित होने पर वो अनुबंध डिपेंड करता है और अगर वो घटना घटित नहीं होती है तो उसकी वजह से क्या होगा, वैधानिक रूप से उस अनुबंध को लागू नहीं किया जा सकता। अगर डेफिनेशन के तौर पर कहें, एक ऐसा अनुबंध जो वैधानिक रूप से लागू किया जा सकता है किंतु एक ऐसी घटना के घटित होने पर लागू नहीं किया जा सकता तो उसे व्यर्थ अनुबंध कहा जाता है। A contract which ceases to be enforceable by law becomes void when it ceases to be enforceable. Example के तौर पर कहें कि सोहन अपनी लड़की की शादी मोहन से करने का वचन देता है, किंतु शादी से पहले क्या होगा, लड़की जो होती है उसकी डेथ हो जाती है। तो कि जब वो लड़की ही नहीं है तो उसका वचन पूर्ण कैसे होगा, तो यहाँ पर क्या होगा, वो अनुबंध व्यर्थ कहलाएगा। आपके समझ में आ गया होगा कि कोई घटना के घटित होने पे क्या होता है कि वो अनुबंध व्यर्थ हो जाता है। आरंभ में तो जो वचन दिया था तो वो वैध था, तो कानूनी रूप से क्या होगा, उसको प्रत नहीं कराया जा सकता था, लेकिन जिसके बेस पर वो अनुबंध किया गया था वो बेसी समाप्त हो गया, जिस लड़की की शादी करनी थी अगर उस लड़की की ही मृत्यु हो गई तो क्या हो गया, उस अनुबंध को परिवर्तनीय नहीं कराया जा सकता, तो अनुबंध क्या हो जाएगा, व्यर्थ अथवा शून्य अनुबंध हो जाएगा। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये जितने भी वर्ड्स थे उनकी डेफिनेशन को अच्छे से समझ लीजिएगा, ये वर्ड्स आपके बार बार आगे यूज़ होंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। आइए एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं फिल इन द ब्लैंक्स पर के। हर वीडियो के बाद में लास्ट में आपको पूरा एक रिवीजन के तौर पे कहीं पर फिल इन द ब्लैंक्स कभी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में डालूंगी, जिससे कि आपका आसानी से जल्दी से रिवीजन हो जाए कि कितना आपने समझा है। तो यहाँ पर हम फिल इन द ब्लैंक्स देखते हैं। अनुबंध के लिए प्रतिफल का होना डैश है, consideration is dash for a contract. तो अनुबंध के लिए प्रतिफल का होना क्या होता है, मैंने पहले बताया, तब तक दोनों का आपस में कोई प्रतिफल नहीं होगा तब तक क्या होगा, वो ठहराव भी नहीं करेंगे और ना ही अनुबंध बनेगा, तो क्या होगा, आवश्यक होगा, नेसेसरी। अनुबंध के लिए प्रतिफल का होना आवश्यक है। सेकंड लेते हैं, प्रस्ताव स्वीकृत होने पर डैश बन जाता है, proposal when accepted becomes dash. पहले मैंने बताया था कि जब प्रस्ताव कोई रखेगा उसका जो स्वीकृत होगा तो क्या बन जाएगा, वो वचन बन जाएगा, प्रॉमिस बन जाएगा। प्रस्ताव स्वीकृत होने पर वचन बन जाता है। नेक्स्ट लिखते हैं, व्यर्थ ठहराव डैश होता है, वाइड एग्रीमेंट इज डैश. क्या होगा व्यर्थ ठहराव, व्यर्थ ठहराव हो जाता है अपरिवर्तनीय, उसको परिवर्तनीय नहीं कराया जा सकता, तो व्यर्थ ठहराव अपरिवर्तनीय होता है। Void agreement is not enforceable. Next लेते हैं, अनुबंध के लिए ठहराव डैश होता है, agreement is dash for a contract. तो अनुबंध के लिए पहले ठहराव बनता है तभी तो अनुबंध होता है, तो अनुबंध के लिए ठहराव क्या हो जाएगा, आवश्यक होगा। ठहराव के होने पर ही हम उसको परिवर्तनीय करा सकते हैं अनुबंध में। Agreement is necessary for contract. तो यहाँ पर आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपने रिवीजन भी कर लिया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे ठहराव के बारे में कि एग्रीमेंट क्या होता है, टाइप्स ऑफ एग्रीमेंट क्या होगा, उसके कैरेक्टरिस्टिक यानी कि विशेषताएं क्या होती हैं, उसकी डेफिनेशन क्या है, इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा और किसी तरह का कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट करिएगा। Thank you.